हेलो दोस्तों, आज की स्पीड में हम बात करेंगे PhonePe पर। अगर हम कोई भी recharge करने की कोशिश करते हैं तो यहाँ पर दोस्तों हमको एक GST का प्रॉब्लम देखने को मिलता है, ठीक है। जो कि यहाँ पर मैं जब भी recharge करता हूँ तो यहाँ पर दो रुपये GST charge काट लेता है, ठीक है। तो ये जो अपडेट है दोस्तों, ये कुछ दिन पहले ये अपडेट आया है। उससे पहले अगर हम कोई भी recharge करते हैं PhonePe ऐप के ज़रिए तो जितना अमाउंट उस recharge पर था उतना ही काटता था, ठीक है। लेकिन दोस्तों अभी आप जितना का recharge करेंगे इसमें आपको GST दो रुपये प्लस करके आपका अकाउंट से काटा जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों ये PhonePe पर ये जो GST charge है ये कौन कौन सा पेमेंट पर लगाया गया है पूरी डिटेल्स आज की इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आपको ये सभी डिटेल्स जानना है तो मेरे साथ बने रहे और वीडियो को प्लीज़ एंड तक का देखते रहिएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे कि ये जो दो रुपये का GST charge लगाया गया ये किस किस में लगाया गया है, ठीक है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर मैं सबसे पहले ट्राई करूँगा एक मोबाइल recharge करके। तो यहाँ पर मैं एक मोबाइल नंबर को यहाँ से सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पर मैं अमाउंट सिलेक्ट करूँगा 199, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैंने अमाउंट सिलेक्ट किया 199, लेकिन यहाँ पर आप देख सकते हैं दो सौ एक रुपये का हमको पेमेंट करना होगा, ठीक है। यहाँ पर आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर GST charge जो है यहाँ पर ये दो रुपया प्लस कर दिया गया है, ठीक है। लेकिन ये अपडेट पहले नहीं था, ठीक है। तो यहाँ से मैं बैक कर दिया। तो यहाँ पर मैं ट्राई करूँगा कि टीवी recharge में भी ये दो रुपये का चार्ज लगाया गया या नहीं। तो यहाँ पर मैं डीटीएच पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर मैं एक टाटा स्काई का नंबर को सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पर मैं अमाउंट सिलेक्ट करूँगा दो सौ पचास रुपये, ठीक है। उसके बाद में यहाँ पर मैं प्रोसीड टू पे पर क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैंने दो सौ पचास रुपये सिलेक्ट किया और यहाँ पर भी दो सौ पचास रुपये का अमाउंट आया है। यानी कि अगर हम टीवी recharge करेंगे तो उसमें कोई भी GST charge देना नहीं पड़ेगा, ठीक है। इसी तरह यहाँ पर मैं बैक करता हूँ और यहाँ पर मैं मनी ट्रांसफ़र की कोशिश करके देखूँगा कि उसमें भी GST charge लगा हुआ है या नहीं। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने बैंक अकाउंट सिलेक्ट कर दिया। उसके बाद में यहाँ पर मैं अमाउंट डालूंगा एक सौ रुपये, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैंने एक सौ रुपया अमाउंट डाल दिया और यहाँ पर इस पैसे को ट्रांसफ़र करने के लिए हमको कोई भी GST charge देना नहीं पड़ेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर भी सेम ये एक सौ रुपया आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम सेंड करेंगे तो यहाँ पर हमको कोई भी चार्ज देना नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पर दोस्तों PhonePe पर जो GST charge लगा हुआ है ये सिर्फ मोबाइल recharge में लगा हुआ है। यहाँ पर अगर आप कोई भी दूसरा पेमेंट करते हैं जैसे कि टीवी recharge करना, इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करना, या तो आप किसी को मनी ट्रांसफ़र करेंगे तो उसमें आपको GST charge देना नहीं पड़ेगा, ठीक है। इसमें सिर्फ मोबाइल recharge में GST charge लगा हुआ है। तो दोस्तों अगर आप PhonePe से मोबाइल recharge करते हैं और आप ज़्यादा मोबाइल recharge करते हैं और आपका दो रुपये दो रुपये करके बहुत सारा चार्जिंग जा रहा है तो आपके लिए बहुत ही बड़ी एक ऑप्शन है। आप कुबेर ऐप को यूज़ कर सकते हैं, इसमें आपको बहुत ही बड़ी कमीशन मिल जाता है, ठीक है। आप अपने PhonePe से बहुत ही आसानी से कुबेर ऐप पर पैसे ऐड कर सकते हैं और उसके बाद में कुबेर ऐप से आप जितना recharge करेंगे उसमें आपको बहुत ही बड़ी बड़ी कमीशन मिलता है, ठीक है।